नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rahul Patel, welcome back to the channel. दोस्तों हर बार की तरह आज का टॉपिक एकदम बढ़िया बनने वाला है दोस्तों, एकदम बढ़िया इन्फॉर्मेशन आपके लिए लेकर के आया हूं मैं, है ना। मेरे पिछले कुछ वीडियोस पे आप लोगों ने कमेंट किए थे कि सर जी हमें थोड़ा PLM के बारे में जानकारी दीजिए, खास करके जो मैकेनिकल इंजीनियर्स है जो स्ट्रगल कर रहे हैं जॉब ढूंढने के लिए, है ना, उनको अच्छी सी जॉब नहीं मिल रही, उन लोगों के लिए बढ़िया अपॉर्चुनिटी है, है ना। PLM की इन्फॉर्मेशन आपके लिए लेकर के आया और मैंने चैनल की एक खासियत है दोस्तों, मैं जो मार्केट में ट्रेंडिंग चल रहा है करियर, उसी के बारे में वीडियोस बनाता हूं ताकि आप अपना करियर जो है वो आगे बढ़ा सके, अच्छी इनकम उसमें से बना सके। तो फाइनल मोटो तो वही होता है दोस्तों, अच्छी इनकम मिले, है ना। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे PLM के बारे में। पहले तो हमें पता होना चाहिए कि what is mean by P L M, है ना। PLM का फुल फॉर्म है प्रोडक्ट लाइफ साइकिल मैनेजमेंट। उसके फुल फॉर्म में ही उसका डेफिनेशन छुपा है दोस्तों। मैनेजमेंट, कोई भी प्रोडक्ट कंपनी में कोई भी प्रोडक्ट होता है उसका पूरा मैनेजमेंट मीन्स उसके डिजाइन से लेकर के मैन्युफैक्चरिंग डिस्पोजल तक का जो मैनेजमेंट है वो होता है PLM में, प्रोडक्ट लाइफ साइकिल मैनेजमेंट। इस प्लेटफॉर्म पे ही पूरा प्रोडक्ट का मैनेजमेंट होता है दोस्तों, है ना। अभी जो मार्केट में जो है दोस्तों PLM की बहुत सारी रिक्वायरमेंट है, है ना। और हम बात करेंगे टीम सेंटर के बारे में। Yes, Teamcenter is the one of the best P L M software now in the market. बड़ी बड़ी कंपनीज जो है मल्टीनेशनल कंपनीज, उसमें अभी टीम सेंटर का इस्तेमाल हो रहा है दोस्तों। और ये PLM जो है ये सीमेंस ने डेवलप किया हुआ है, तो एकदम बढ़िया है। तो हम अभी पहले बात करेंगे कि भैया PLM जो है कौन कौन से सेक्टर्स में यूज होता है। तो पहला तो है दोस्तों ऑटोमोबाइल सेक्टर्स में यूज होता है, है ना। ऑटोमोबाइल हो गया, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज हो गई, बड़ी बड़ी मैन्युफैक्चरिंग, एरोस्पेस इंडस्ट्रीज हो गई, ऑयल एंड गैस सेक्टर हो गया। तो ये सारी फील्ड में जो है ये PLM का यूज हो रहा है दोस्तों। और एक बात है कि अभी PLM का स्टार्टिंग है दोस्तों, ऐसा समझ लो तो मतलब जो मिड स्केल लेवल से लेकर के जो बड़ी बड़ी एमएनसीज है वहां पे PLM का इस्तेमाल हो रहा है। अभी छोटी कंपनीज में थोड़ा सा मतलब टाइम लग सकता है PLM आने के लिए, क्योंकि वो थोड़ा सा मतलब हेवी सॉफ्टवेयर भी है और महंगा सॉफ्टवेयर भी है, तो छोटी कंपनीज थोड़ा सोचती है कि भैया ये इस्तेमाल करना है कि नहीं। तो जो बड़ी बड़ी कंपनीज है मल्टीनेशनल, अगर आपका सपना होगा कि हमें मल्टीनेशनल कंपनीज में अच्छी जॉब मिलनी चाहिए, खास करके IT sector, अगर आपको IT sector में जॉब करना है दोस्तों, है ना, तो आपके लिए ये बढ़िया अपॉर्चुनिटी है टीम सेंटर। ओके, तो ये ये सेक्टर्स है, I T sector, automobile sector, aerospace industry वगैरह में, ऑयल एंड गैस सेक्टर में PLM का इस्तेमाल होता है, टीम सेंटर का इस्तेमाल हो रहा है दोस्तों। अगले आने वाले दस पंद्रह साल जो है दोस्तों वो PLM के लिए बहुत फ्रूटफुल होने वाले हैं। मतलब आप सोच लो, अगर आप अभी से टीम सेंटर या PLM में अपना करियर बनाते हो तो आपका आने वाला फ्यूचर है बहुत ब्राइट होने वाला है दोस्तों, है ना। तो इसीलिए मैं ये टॉपिक मतलब खास आपके लिए अच्छी इंफॉर्मेशन लेकर के आया हूं कि आप किस तरह से इसमें अपना करियर स्टार्ट कर सकते हो, कौन कौन सी रिक्वायरमेंट है, है ना। तो बड़ी बड़ी IT sectors वगैरह या मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज है, उसमें कौन कौन सी पोस्ट निकलती है टीम सेंटर की। तो पहली जो है वो है teamcenter developer, है ना। teamcenter developer की पोस्ट है, मतलब टीम सेंटर को डेवलप करना, है ना, कस्टमाइज करना। दूसरा जो होता है टीम सेंटर administrator, इसमें भी बहुत सारी मतलब वैकेंसीज होती है टीम सेंटर administrator की, जो बड़ी बड़ी टेक महिंद्रा वगैरह, टाटा टेक्नोलॉजीज, ये जो कंपनीज है I T sector, इसमें टीम सेंटर administrator की पोस्ट होती है, है ना। उसके लिए आपको टीम सेंटर इंस्टॉलेशन वगैरह सब सीखना होगा, मैनेजमेंट। बाद में है टीम सेंटर कंसल्टेंट, है ना। फिर है P L M consultant, ये भी बढ़िया पोस्ट है, है ना। अगर आप टीम सेंटर सीख लेते हो तो आप इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। फिर लास्ट है टीम सेंटर सपोर्ट इंजीनियर, है ना। इस तरह की पोस्ट दोस्तों मार्केट में अभी निकल रही है और आने वाले दस पंद्रह साल तो एकदम बूम करने वाला है, है ना। तो फर्स्ट बोला मैंने team center developer, team center administrator, consultant, consultant support engineer, है ना। इस तरह की पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। फिर हम आगे बढ़ते हैं कि टीम सेंटर में जाने के लिए आपको कौन से चीज की नॉलेज होनी चाहिए, है ना। तो उसके लिए खास करके आज का जो टॉपिक है वो मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए है दोस्तों, है ना। अभी क्या होता है कि मैकेनिकल इंजीनियर्स जॉब ढूंढने के लिए बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं दोस्तों। खास करके अगर आपका कॉलेज जो है आपका रेप्यूटेड कॉलेज नहीं है, आप बी बीटेक जो भी है आपका, अगर रेप्यूटेड कॉलेज से नहीं कर रहे हो तो आपको जॉब ढूंढने में बहुत मुश्किल होता है। जॉब मिल भी गया तो दस या पंद्रह हजार से ज्यादा सैलरी नहीं मिलती है। वो बात अलग है कि जिनका प्लेसमेंट हो जाता है कॉलेज में उनकी बात अलग है दोस्तों, लेकिन जिसका प्लेसमेंट नहीं होता है उनको छोटी कंपनी में काम करना पड़ता है, फिर दस हजार से स्टार्ट करना होता है, है ना। तो लेकिन अगर आप ये टीम सेंटर का कोर्स कर लेते हो, है ना, टीम सेंटर की नॉलेज ले लेते हो पास आउट होने के बाद में, तो आप दोस्तों थ्री टू फोर लाख से आपकी अर्निंग स्टार्ट होगी, स्टार्टिंग सैलरी, है ना। और अगर आपको बढ़िया कंपनीज मिलती है, बढ़िया बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी मिलती है कोई भी, या I T sector में आप जाते हो, I T sector में आपका प्लेसमेंट हो गया कोर्स करने के बाद में, तो आपको दोस्तों मैंने minimum four to five lakh का सी टी सी मिल जाएगा दोस्तों, है ना। तो नॉलेज आपको किस चीज की होनी चाहिए मैं आपको बता देता हूँ। टीम सेंटर developer developer जो है, अगर आप टीम सेंटर developer के लिए अप्लाई कर रहे हो तो उसके लिए आपको सी प्लस प्लस आना चाहिए दोस्तों, जावा आना चाहिए, रिएक्ट जे एस, ये इन प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस से रिक्वायरमेंट होती है दोस्तों। मुझे पता है कि मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए ये थोड़ा सा मुश्किल है दोस्तों प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखना, लेकिन नामुमकिन भी नहीं है, है ना। अगर आप कंटिन्यूअस प्रैक्टिस करते हो सी प्लस प्लस वगैरह की, जावा की, तो आपको ये मतलब आ ही जाएगा दोस्तों। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन उसके लिए जुनून होना चाहिए, थोड़ा प्रैक्टिस पे प्रैक्टिस करना होगा तो आप सीख जाओगे, है ना। लेकिन ये है टीम सेंटर developer. अगर आप चाहते हो कि नहीं मुझे प्रोग्रामिंग में नहीं जाना है लेकिन टीम सेंटर में जाना है, तो उनके लिए भी एक बढ़िया पोस्ट है टीम सेंटर administrator की दोस्तों, है ना। आप टीम सेंटर administrator के लिए अप्लाई कर सकते हो, उसमें ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, है ना। इसमें आपको बस टीम सेंटर इंस्टॉलेशन वगैरह आना चाहिए, है ना। जो भी कुछ इश्यूज होते हैं टीम सेंटर में वो सॉल्व करते आना चाहिए। तो ये सारे बहुत सारे मतलब आपको इसका नॉलेज होना लेना होगा, खासकर टीम सेंटर इंस्टॉलेशन आपको करना होगा। और टीम सेंटर इंस्टॉलेशन मतलब कोई वन स्टेप प्रोसेस नहीं होती दोस्तों, वो उसमें बहुत सारी प्रोसेस होती है इंस्टॉलेशन के लिए, है ना। तो वो आपको पूरी सीखनी होगी।
और दूसरा है टीम सेंटर सपोर्ट इंजीनियर, है ना, ये भी एक बढ़िया पोस्ट है। इसमें भी ज्यादा प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, आपको बस टीम सेंटर का सपोर्ट करना है। अगर सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन के बाद में अगर कुछ प्रॉब्लम आता है तो आपको उसको सपोर्ट करना है। जो मतलब एक्चुअली जो एम्प्लॉय जो है वो टीम सेंटर पे काम कर रहा है, अगर उनको कुछ इशूज हो इशू आ गया टीम सेंटर पे तो आपको कॉल करेंगे और आपको सॉल्व करना है। तो इस तरह की ये पोस्ट है, मतलब teamcenter developer, administrator और टी सी सपोर्ट इंजीनियर, है ना, इस तरह की पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। फिर हम बात करेंगे दोस्तों मार्केट में कौन कौन से, मतलब टीम सेंटर के दो टाइप है एक्चुअली, है ना, रिच क्लाइंट और एक्टिव वर्कस्पेस। और रिच क्लाइंट जो है वो अभी पुराना वर्जन था टीम सेंटर का, लेकिन अभी मार्केट में जो एक्टिव वर्कस्पेस क्लाइंट आ रहा है दोस्तों, सीमेंस ने एक्टिव वर्कस्पेस को अभी फिलहाल मार्केट में यूज करना स्टार्ट कर दिया है। तो अगर आपको एक्टिव वर्कस्पेस सीखना है तो आपको रिच क्लाइंट भी सीखना होगा, तो मतलब आपको दोनों का नॉलेज होना चाहिए, रिच क्लाइंट का और टीम सेंटर एक्टिव वर्कस्पेस का। अगर आप ये टीम सेंटर का कोर्स करते हो तो आपको दोनों सीखने को मिलेगा दोस्तों, है ना। ये हो गया टीम सेंटर के बारे में। बाद में है कौन कौन सी कंपनीज है एक्चुअली, जायंट कंपनीज में टीम सेंटर का इस्तेमाल हो रहा है। मैंने पहले ही बोला कि ये छोटी छोटी कंपनीज टीम सेंटर का इस्तेमाल नहीं करती है दोस्तों। जो बड़ी बड़ी जायंट I T companies है, जैसे कि टाटा टेक्नोलॉजी हो गया, फिर है इन्फोसिस, कॉग्निजेंट, टेक महिंद्रा, इस तरह की बड़ी बड़ी जायंट I T companies में आप अप्लाई कर सकते हो, है ना। फिर है दोस्तों टेक महिंद्रा तो हो गया, कैपजेमिनी हो गया, फिर बड़ी बड़ी ऑटोमोबाइल कंपनी टाटा टाटा की कंपनी में आप अप्लाई कर सकते हो, है ना। फिर है एच एल में अप्लाई कर सकते हो आप, बड़ी सीमेंस में अप्लाई कर सकते हो, है ना। सीमेंस ने ही डेवलप किया टीम सेंटर, उसमें अगर सीमेंस को सीमेंस में अगर आपको जॉब मिलता है तो दोस्तों आपके लिए एकदम बढ़िया करियर है आपका, है ना। तो बाद में है जॉन क्रेन, है ना। तो इस तरह की बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज यहाँ पे टीम सेंटर का इस्तेमाल हो रहा है दोस्तों, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो ये तो हो गया दोस्तों बड़ी बड़ी कंपनीज के बारे में। अब हम थोड़ा बात करेंगे कि भैया इसमें क्राइटेरिया क्या है ना, कौन कौन से इंजीनियर्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो मैंने पहले ही बोला कि खास करके मैकेनिकल इंजीनियर्स तो इसमें एप्लीकेबल है ही दोस्तों। अगर आप फ्रेशर ग्रेजुएट्स हो तो अगर आप टीम सेंटर करना चाहते हो तो आपको एक कोर्स करना पड़ेगा। तो एक्सपीरियंस प्रोफेशनल, हाँ पहली बात है फ्रेशर ग्रेजुएट्स तो अप्लाई कर सकते हो, है ना। दूसरे जो एक्सपीरियंस प्रोफेशनल, मतलब आप मैकेनिकल इंजीनियर्स आपने किया, mechanical engineering किया, उसके बाद में आपने प्रोडक्शन में काम किया, क्वालिटी में काम किया या डिजाइन में काम किया, कोई भी फील्ड में काम किया हो, एक साल के बाद में भी आप अगर इसमें इसका कोर्स करते हो और अप्लाई करते हो इस फील्ड में, तो भी आपको अच्छा खासा पैकेज मिलेगा दोस्तों, है ना। तो ये क्राइटेरिया फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं। और any engineers from any background, मतलब आपने mechanical engineering की है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की है, कंप्यूटर इंजीनियरिंग की है, है ना, या जो भी E N T C engineering की है, अगर आप ये टीम सेंटर का कोर्स कर ले तो आप you can eligible to apply for this vacancies. तो मतलब ऐसा कुछ क्राइटेरिया नहीं कि भैया मैकेनिकल इंजीनियरिंग ही चाहिए, कंप्यूटर इंजीनियरिंग ही चाहिए। आप कोई भी फील्ड से इंजीनियरिंग करो, टीम सेंटर का कोर्स करिए, नॉलेज लीजिए उसका और आप उसमें अप्लाई कर सकते हो। तो ये हो गया। और अभी एक्चुअली क्या हो रहा है कि मार्केट में जो बंदे एक्चुअली डिजाइन में काम कर रहे हैं, है ना, मैकेनिकल इंजीनियर्स की हम बात करें तो डिजाइन में अगर काम कर रहे हो आप या प्रोडक्शन फील्ड में काम कर रहे हो और उनको टीम सेंटर में जाना है, तो मतलब अभी प्रोफेशनल जो है कोर्स कर रहे हैं और टीम सेंटर में शिफ्ट हो रहे हैं, तो ये भी एक बात है। फिर हम बात करेंगे कि भैया अभी मार्केट में कौन कौन से कोर्सेस अवेलेबल है, है ना। आप बोलोगे सर जी कहाँ से करना है कोर्स, है ना, कौन कौन से ऐसे इंस्टीट्यूट्स है जहां से हम टीम सेंटर का कोर्स कर सकते हो। तो नोट कर लीजिए दोस्तों, मैं एक चार पांच इंस्टीट्यूट्स के नाम बताता हूँ आपको, वहां से आप ये कोर्स कर सकते हो। तो पहला जो है दोस्तों वो है फेथ PLM, है ना। फेथ PLM भी एकदम बढ़िया इंस्टीट्यूट है पुणे में, तो वो आपको सॉफ्टवेयर का मतलब प्रैक्टिस के लिए सॉफ्टवेयर का सपोर्ट भी देते हैं, है ना। आप प्रैक्टिस कर सकते हो, सीख सकते हो। उनके क्लासरूम भी होते हैं, है ना, मतलब जा करके आप फिजिकली सीख सकते हो पुणे में, या फिर ऑनलाइन क्लासेस भी आप अटेंड कर सकते हो। बाद में है एक्सपर्ट PLM, ये भी एकदम बढ़िया इंस्टीट्यूट है, है ना, PLM के लिए, टीम सेंटर खास करके। फिर तीसरा है स्पिरिट PLM, है ना, स्पिरिट PLM में भी आप जा सकते हो, क्लास कर सकते हो। फिर है PLM कोच, यस, आप गूगल पे सर्च करिए P L M coach dot com, वहां पे भी टीम सेंटर का कोर्स दोस्तों प्रोवाइड करते हैं, है ना। आप सर्च करके उनको कॉन्टेक्ट कर सकते हैं डायरेक्टली और आप कोर्स कर सकते हो। फिर है दोस्तों I F S academy, yes, ये एकेडमी भी टीम सेंटर का कोर्स प्रोवाइड करती है दोस्तों, है ना। तो इस तरह की चार पांच इंस्टीट्यूट है, इनको आप कांटेक्ट करिए, यानी आपको गूगल की पूरी जानकारी मिल जाएगी। अगर आपको पूरी जानकारी चाहिए तो आप मुझे comment कर सकते हो, हम इस पे भी वीडियो बना देंगे दोस्तों। फिर अभी बात करेंगे कि ये कितने दिन का कोर्स होता है, है ना। अगर आपने बीटेक चार साल का बीटेक कर लिया तो उसके बाद में ये है थ्री टू फोर मंथ का कोर्स दोस्तों। यस, खास करके फोर मंथ का होता है ये, फोर मंथ का कोर्स आपको करना पड़ेगा ग्रेजुएशन के बाद में। और उसके बाद में आप जो है टीम सेंटर फील्ड के लिए थोड़ा सा प्रैक्टिस करना पड़ेगा आपको दो तीन महीना, और प्रैक्टिस करने के बाद में इस फील्ड में आप अप्लाई कर सकते हो। फिर है बात करेंगे सर जी आपने कोर्सेज के बारे में बताया, लेकिन इसकी फीस क्या है दोस्तों। दोस्तों देखिए ये थोड़ा सा हेवी सॉफ्टवेयर है, है ना, और इसमें आपका करियर भी बढ़िया हेवी रहेगा दोस्तों, है ना। मनी भी आप अच्छा खासा बना सकते हो, तो थोड़ा सा इनिशियल लेवल पे आपको पैसा देना पड़ेगा दोस्तों, है ना। तो इसका फीस जो है वो डिपेंड्स, अभी इंस्टीट्यूट टू इंस्टीट्यूट डिपेंड करता है। इसका फीस मैं बताते हूँ आप sixty thousand to one lakh rupees का फीस होता है दोस्तों, है ना। तो ये मतलब फीस ऐसा है, थोड़ा सा आप सोचोगे कि बहुत ज्यादा फीस ऐसा है, लेकिन ये आप एक बार अगर कोर्स कर लेते हो तो आपको अगर आप चार लाख या पांच लाख का भी पैकेज मिल गया स्टार्टिंग में, तो ये फीस तो निकल जाती है उसमें से दोस्तों, है ना। तो थोड़ा सा आपको बलिदान देना पड़ेगा, आपने अगर इंजीनियरिंग की है इतनी पूरी चार साल की, तो ये थोड़ा सा एक लाख का बलिदान आपको देना पड़ेगा। और एक लाख की बलिदान भी नहीं कर सकते, आपको कुछ सीखना है तो उसके लिए आपको पैसा देना है, क्योंकि ये सारे कोर्सेस है ये अभी मतलब यूट्यूब पे या कोई फ्री साइट पे अवेलेबल नहीं है। यूट्यूब पे मिलेंगे, दो चार वीडियो मिल जाएंगे, लेकिन उसमें से आपको पूरी जानकारी नहीं मिलेगी। तो आपको प्रॉपरली कोर्स करना होगा दोस्तों, प्रॉपरली आपको सीखना होगा, है ना। तो इस तरह से आप, लेकिन ये मैंने जो इंस्टीट्यूट बताए उसकी अलग अलग फीस है दोस्तों, है ना। फेथ PLM की अलग है, एक्सपर्ट PLM की अलग है, स्पिरिट PLM की अलग है। तो आप इस इनको कॉन्टेक्ट करिए और फीस के बारे में पूछिए, हो सके कि किसी इंस्टीट्यूट की फीस कम भी हो सके, है ना, और किसी इंस्टीट्यूट की फीस ज्यादा भी हो सके, तो आप थोड़ा सा कंपेयर करिए है ना, किस तरह से सिखाते हैं क्या है, उस तरह से कंपेयर करिए और आप कोर्स करिए। तो ये हो गया दोस्तों फीस के बारे में। और अगर आपको पूरी जानकारी चाहिए और किसी आपको अगर कुछ डाउट है टीम सेंटर के बारे में तो आप मुझे comment करिए, है ना, आपको comment के हम सॉल्व करने की पूरा प्रयास करेंगे दोस्तों, मैं आपको पूरा रिप्लाई दे दूंगा उस पर। तो इस तरह से टीम सेंटर में आप करियर बना सकते हो। मुझे तो लगता है मैंने अच्छी खासी आपको जानकारी दे दी है दोस्तों, फिर भी अगर आपको डाउट है तो आप मुझे पूछ सकते हो, है ना। तो मुझे लगता है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों, है ना, बढ़िया इन्फॉर्मेशन आपको मिल गई होगी। तो चलिए मिलते हैं दोस्तों एक बढ़िया इन्फॉर्मेशन के साथ में, बढ़िया वीडियोस आपके लिए लेकर के आऊंगा। तब तक bye bye and see you.